सियाचिन में सोलन का बेटा हुआ शहीद, बेटे की शहादत की खबर सुनकर माता-पिता हुए बेसुध। सियाचिन में उत्तरी ग्लेशियर के पास सोमवार को हुए हिमस्खलन की चपेट में आकर हिमाचल के सोलन जिले के कुनिहार का एक सैनिक शहीद हो गया है। 22 वर्षीय मनीष ठाकुर अभी अविवाहित था और दो वर्ष पहले ही उसने सेना में भर्ती हुई थी। डोगरा रेजीमेंट का यह जवान सोलन जिले की ग्राम पंचायत डोची का स्थायी निवासी था। ये दो भाइयों में छोटा भाई था और शहीद मनीष ठाकुर की मौत की खबर सुनते ही परिवार के सदस्यों का रो रो कर बुरा हाल है और क्षेत्र में माहौल गमगीन हो गया है। घर में मां के आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे, जबकि पिता रामस्वरूप पुत्र की शहादत पर बेसुध पड़े हैं। शहीद की पार्थिव देह को आज हेलीकॉप्टर से चंडीगढ़ पहुंचाने की उम्मीद है। वहीं साथ ही बताया जा रहा है कि परिजनों के पास पार्थिव शरीर कल यानी कि बुधवार को ही पहुंच पाएगा और युवा उम्र में ही मनीष की शहादत के बाद आसपास के इलाके में शोक का माहौल बना हुआ है। गौरतलब है कि सोमवार को उत्तरी लद्दाख में स्थित विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध स्थल सियाचिन में सेना के जवान हिमस्खलन की चपेट में आ गए थे। इसी दौरान हिमाचल का जवान भी शहीद हो गया। सियाचिन में माइनस तीस डिग्री सेल्सियस तापमान के बीच सेना की टीम पेट्रोलिंग कर रही थी। इस दौरान दोपहर के बाद वो जवान हिमस्खलन की चपेट में आ गए और उसमें कुल मिलाकर आठ, कुल मिलाकर चार जवानों की और साथ ही दो पोर्टर और दो स्थानीय लोगों की मौत का खुलासा हुआ है।